अभी आपने बताया कि ईश्वर जो है वो शुद्धता में रहते हैं या फिर आपके कैरेक्टर में रहते हैं, तो आप हमें ये बताइए कि कैरेक्टर क्या होता है। मतलब किसी का कैरेक्टर अगर आध्यात्म की दृष्टि से देखना है तो कैरेक्टर कैसे डिफाइन करेंगे आप?
ने कहा है कि धर्म न hindu बौद्ध है, धर्म न मुस्लिम जैन, धर्म हृदय की शुद्धता, धर्म शांति सुख चैन। जब व्यक्ति अपने जीवन में संपूर्ण रूप से निस्वार्थ होने लगता है, सेल्फलेस होने लगता है ना, तो वही वहीं से उसके चरित्र का निर्माण होने लग जाता है। जब तक हमारे अंदर स्वार्थ है, जब तक हमारे अंदर लोभ है, जब तक विकारों के द्वारा हम बांधे गए हैं, पकड़े गए हैं, तब तक व्यक्ति चाह करके भी अपने कैरेक्टर को जो है वो शुद्ध नहीं कर सकता है। हाँ, दिखाने की कोशिश करेगा, लेकिन वो केवल हिपोक्रेसी होगी, वो दंभ होगा। तो अगर किसी व्यक्ति को अपने चरित्र का निर्माण करना हो तो सबसे पहले ज्ञान को अपने जीवन में वो उतारे, जिए, भक्ति है, सत्कर्म है, और इसके द्वारा जब हमारा हृदय शुद्ध होगा, जब हमारी भावनाएँ शुद्ध होगी, तो हम धीरे धीरे निष्काम होने लग जाएँगे। और जब व्यक्ति एक बार निष्काम हो गया ना, तो फिर उसका पूरा का पूरा जो चरित्र है वो एकदम निष्कलंक हो जाएगा। और उसके द्वारा जैसे शायद भगवान ही उसकी आँखों से देखेंगे, उसके हृदय से भगवान ही शायद इस संसार को महसूस कर, करेंगे, उसके जीवा के द्वारा परमात्मा ही बोलेंगे। लेकिन जब तक आ, संसार में या जीवन में कुछ खोने और पाने का अंतर आ, बना हुआ है, जब तक हम लोभ में जी रहे हैं, जब तक हम आ, नुकसान के भय में जी रहे हैं, आ, तब तक सही अर्थों में हमारे चरित्र का निर्माण नहीं हो सकता है। तो जो अध्यात्म है, धर्म है, जीवन की जो सच्चाई है, अच्छाइयों को जब अपने जीवन में हम जिएँगे तो ही हमारे जीवन में चरित्र का निर्माण संभव है।
अभी विरल के साथ आपने आंसर किया कैरेक्टर के बारे में, तो how does Bhagavad Gita help build character in the youngster life?